हलो स्टूड़ंस तो अब हम लोग आज एक नाया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं तेक है और इस नय चैप्टर में हम लोग बेसिकली जो चीज पढ़ने वाले हैं वो है मोशन ओफ चार्जेज तो मोशन ओफ चार्जेज इसलिए क्योंकि अब तक हम लोग जो तो बेसिकली अब हमें मोशन चार्ज के मोशन को देखना है और इस चैप्टर के अंदर कुछ बाते मैं बता दूँ तो थोड़ी सी ये बात समझ लें कि इसको अगर हमें देखना है तो यहाँ पर इसका इंपॉर्टन्स क्या है अब अकॉर्डिंग टू दी एक्जाम्स तो जैसे जई में या एडवांस या फिर हम अगर इस तरह की नीट जैसी कोई एक्जाम देखें तो ये बात समझ के चलें कि ये एक बड़ा इंपॉर्टन्स चैप्टर है इस चैप्टर में से आपको हमेशा हर एक्जाम में क्वेशन दिखेंगे ही दिखेंगे ऐसा कभी भी कि यहां पे इस चैप्टर में से कुछ मिस हो जाए या अगर जैसे जैसे जैई में इनके अंदर अपने पास 25 क्वेशन है तो ऐसा नहीं होगा कि इस में से क्वेशन ही नहीं आ रहा है करेंट इलेक्टर सिटी में से आपको हमेशा मिलेगा दूसरी इंपॉर्णन बात यह ह कि यह जो चैप्टर है काफी सिंपल है कुछ एक basic fundamentals है अगर आप उन basic fundamentals को अच्छी तरह पढ़ लेते हो तो definitely आपको वहाँ पे बहुत आसानी होगी इस चैप्टर को कि किसी भी question को solve करने में तो बहुत अच्छा चैप्टर है scoring चैप्टर है और एक बात जो भी कुछ इस च चैप्टर में आपको जो question competitive exams मिलेंगे बिल्कुल उसी में से मिलेंगे यानि आपको बिल्कुल भी tension लेने की जरुवत नहीं है आप बिल्कुल सरफ fundamentals जो यहाँ पढ़ाय जा रहे है उस पे ध्यान दें आपको competitive exam में आने अला question बहुत आसानी से बन जाएगा ये एक simple चीज है और अब बात करते हम इस chapter की तो फिर थे हमारा YouTube channel FIA Mediowenture है ना so we welcome you for that और let's proceed for this chapter है ना अब इसके बारे में इसके अंदर जाके हम लोग देखते है कि यह current electricity क्या है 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 ना तो basic चीज एकदम basic fundamental बाते में बताऊं अगर तो current electricity तो it is basically it is related related to motion of charge motion of charge तो यह charge के motion से related है अब जब आप पहली बात इसके पहले जो आपने देखा था तो आपने पढ़ा था electrostatics तो जो electrostatics था उसमें हमने देखा था charge static means rest थीक है तो हमने यह चीज देख ली थी कि भई charge जब rest पे होता है तो किस तरह से behave करता है कैसा उसका process है क्या है वो सब हमने देख लिया था that was electrostatics अब हमने देखना है it is related to motion of charge तो uniform motion हो सकता है और साथ ही साथ non uniform या मैं कह सकता हूं accelerated motion हो सकता है ठीक है ना तो अभी बिलकुल simple चीज है कि current electricity is all about current electricity is all about motion of charge with uniform speed it's all about uniform speed current electricity is all about motion of charge with uniform speed uniform speed होगी constant speed होगी उस तरीके के motion की जब हम बात करेंगे तो हम current की बात करेंगे current electricity chapter में अभी हम सिर्फ uniform speed की बात करेंगे फिर अगर हम accelerated motion में जाएं तो यह आ जाएगा electro इसको हम कह सकते हैं कि यह जो चीज है it is related to magnetism you can say it is related to magnetism याने current से उपर जाके अगर देखें अगर charge एक accelerated motion कर रहा है तो वो magnetism create करेगा यह हमारा next chapter होगा next unit होगा तो हम उस तरफ जब जाते हैं तब हमें पता चलेगा कि charge के acceleration से किस किस तरह की नई बात ही हमें सीखने मिलेंगी तो that is different thing अभी हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे अभी हम सिर्फ इस पर focus करेंगे that is our motive that is current electricity अब simple चीज है एकदम basic बात है जो आप पहले भी define कर चुके हैं तो आपको पता है कि भई what is current current is nothing but rate of flow of charge rate of flow of charge with respect to time बड़ी basic सी बात rate of flow of charge with respect to time जब भी भाई कभी जब भी कभी charges flow होंगे charges flow होंगे तो it will contribute to some kind of current ठेक है ना तो current basically तब होगा जब charges का flow होगा अब एक बहुत simple सी चीज है simple सी basic सी बात है मैं basic सी बात तुमसे पूछूंगा अपन कोई भी metal का piece ले ले कोई भी metal का piece ले ले जैसे इस रूम में बहुत सारे windows है windows की जो bottoms हैं वो aluminium की बनी होई है ठीक है या फिर आप कोई iron का rod ले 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 या फिर किसी भी तरह का कोई metal का piece ले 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 अब जो metal है उसके अंदर atoms है atoms है तो electrons भी है electrons है तो electrons सारे घूम रहे इदर उदर random भाग रहे इदर उदर वो atoms के राउंड इन्हें nucleus के round atom में घूम रहे अब बात यह है कि जब भी कभी rate of flow of charge होगा with respect to time या जब भी कभी charge भागेगा समय के साथ तो current आ जाएगा ठीक है और current यानि क्या होती है सबने अपनी life में कभी-कभी experience किया होगा भाई कभी-कभी हमें क्या होता है कभी-कभी कुछ चोटी-मोटी चीज़े रहती है हम लोग unsafe work करते हैं जैसे for example हमारे यहां का कोई fan खराब हो गया कभी-कभी हम कोशिश करते हैं कि चलो हम उसे सुधार लें तो हम क्या करते हैं उसको कुछ सुधार लें के लिए हांत पगेर लगाने की कोशिश करते हैं कभी अगर उसमें को यही करेंगे उमीद कि ऐसा ना हो आपके साथ क्योंकि वो अगर बहुत high current रहेगा तो आप बहुत severe damage भी face कर सकते हैं तो ऐसे तो ना हो आपके साथ बट कभी ना कभी हमें अपने जीवन काल में यह ऐसे जटके जरूर लगते हैं कहीं ना कहीं छोटे-मोटे चीज़ों में लग जाते हैं तो we all feel what is current अब next चीज यह थी कि यह जो current वाली चीज थी यह rate of flow of charge वाली जो चीज थी तो मैंने कहा था कि metal का piece उठाओ metal के piece में तुमने देखा वह सारे items हैं, electrons हैं, electrons जो है, nucleus के राउंड घूम रहे हैं, भाग रहे हैं, तो फिर अगली बात यह आती है sir आपने कह दिया rate of flow of charge is current तो भी flow of charge, charge का भागना तो current है ना तो इसका मतलब मैंने metal की rod उठाई, एक iron की rod उठाई दिमाग में question आता है मेरे, कि इस iron की rod के अंदर अगर मैं देखूं तो electrons भाग रहे हैं, nucleus के राउंड दौड रहे हैं, अब क्या, मैं ये मान लूँ कि इस iron की rod को मैंने जो उठाया है, उस rod पर भी current होना चाहिए, मैंन ये एक metal है, ठीक है, या फिर या अगूठी है, ये भी metal है, है ना, अगर मैं इस metal को पहन सकता हूँ, पर इसमें तो charges है, और flow भी है, electrons तो चल रहे हैं, nucleus के राउंड घूम रहे हैं, तो जब वहाँ rate of flow है, तो फिर इसमें से भी current लगना चाहिए, सीधा question आपको अपने 8th standard 9th standard की teacher से पूछना चाहिए था कि, अगर आप बोलते हैं कि rate of flow of charge ही current है, with respect to time, तो हम तो ये rate of flow हर metal में देखते हैं वह rate of flow होने के बावजूद, फिर ये कैसे current contribute नहीं कर रहा है, यानि मुझे तो ये bracelet है, इससे current लगना चाहिए, बड़ी simple सी बात है, कहीं का भी metal piece पढ़ उसमें मुझे current लगना चाहिए, अब ये जो question है ना, ये आपको उस समय पूछना चाहिए था 9th standard, 10th standard में जब आप पहली बार current के बारे में पढ़ रहे थे, but maybe आपने नहीं पूछा या शायद आपने पूछा हो, अगर आपने पूछा होगा तो शायद अगर एक आपको genuine answer मिला होगा, तो वो ये मिला होगा, कि भई देखो, definitely वहाँ electrons या फिर बाकी metal के अंदर जो charges हैं, वो दोड़ तो रहे हैं, पर उनके दोड़ने का जो तरीका है, जो motion है, वो random motion है, और random motion होने के कारण, उनका जो net displacement है, वो net displacement, जीरो है, अगर net displacement zero है, इसका मतलब rate of flow नहीं आ रहा, rate of flow नहीं आ रहा, उनके पास कुछ speed है, they are also traveling some distance, speed भी है, distance travel भी कर रहे हैं, पर displacement नहीं है, वो net displacement zero है, उनका motion कुछ इस तरीके से है, randomness, वो ऐसा, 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 रेंडम चल रहे हैं, अब ये तो तब हो रहा है, जब हम एक simple metal का पीस उठा ले रहे हैं, उस metal के पीस में हमेशा उन charges की randomness के कारण उनकी net displacement zero है, जिसके कारण वहाँ कोई rate of flow of charge नहीं है, जिसके कारण हम ये कह सकते हैं, कि वहाँ current contribute, वहाँ current flow नहीं हो रहा है, तो basically, अब फिर current कैसे flow होता है, इसके बा से बात निकाल दो, कि कोई भी metal उठाया, कोई भी conductor उठाया, उसके पास electrons थे या उसके पास charges थे, charges अंदर तो motion कर रहे थे, हमें तो atomic structure में पढ़ाया गया था, जब atomic structure में पढ़ाया गया था, तो charges का motion तो है, फिर current क्यों नहीं है, तो ये बात समझ लो, उनका net displacement zero है, इसलि कि वहाँ पे हमेशा उसका net displacement, charges का net displacement zero होता है, because of their random motion, that's why we do not have any current in that piece of metal, or in that piece of conductor, okay, तो ये एक बात हो गई, अब हम क्या करेंगे, हम एक काम करेंगे, कि अब हम इस concept को, या इस base को लेके चलेंगे, rate of flow of charge, that is current, current is represented by I, current is represented by I, छोटे I से हम इसको represent करते हैं, ठीक है, its unit is ampere, थोड़ी इसकी भाई, current को पढ़ना है, या फिर capital A से represent करते हैं, ठीक है, ampere is again, it is on the scientist's name, that's why हम जो उसको अगर लिखेंगे symbolically, तो सिफ capital A लिखेंगे, ठीक है, it is a scalar quantity, it is a scalar quantity, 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 जैसे कि तुमने अगर पहले की classes देखे होगी, तुम सब बच्चों ने अगर पहले की class देखे होगी, तो मैंने बताया था, scalar का मतलब क्या, जबकी current has direction, current has magnitude and direction also, current has magnitude as well as direction, कैसे magnitude بھی, direction भी कैसे है, क्यों है, बताये ज़रा, तो ये वाला बाई, एक current आ रहा है, ये वाला दूसरा current आ रहा है, ये 2Empere का रहा है, ये 3Empere का रहा है, इसका direction भी है, और ये इसका magnitude भी है, जब यहां से common wire के अंदर चले जाएगा तो this will be 5 ampere पर आपको याद होगा अगर ये एक force का vector है मेरे पास और ये दूसरा मेरे पास force का vector है this is f1 vector, this is f2 vector तो अगर मुझे इसका resultant निकालना है तो मेरे पास f resultant के लिए formula होगा f1 square plus f2 square plus twice f1 f2 cos theta तो आप सब ये जानते हैं कि जब भी कोई vector quantity को हम जोड़ते है तो उनके बीच का angle माईने रखता है यहां पर कोई angle माईने नहीं रखता है यहां कोई angle की हमें जरुवत नहीं है हम सीधे 2 और 3 को direct add कर देंगे तो हमें 5 ampere मिल जाएगा इसका मतलब even though it has magnitude and direction but it does not obey the law of vector addition अब भाई तीन condition होती है किसी भी चीज को vector बनाने के लिए एक तो उसके पास magnitude होना चीजए एक तो उसके पास direction होना चीजए और तीसरी चीज़ अगर वो law of vector addition को अबे नहीं करता तो उसे scalar की श्रेणी में डालना पड़ेगा पर एक बात और ध्यान रखें कि तीसरी category भी होती है vector, scalar and tensor है ना तो tensor वाली चीज हमारे syllabus में नहीं है पर अगर कभी option में दिया जाए कि ये tensor है क्या तो आप current को definitely tensor माने पर अगर option में tensor नहीं है vector, scalar है तो definitely it is a scalar quantity तो ये basic बात हो गई उसके लिए इसका basic introduction हो गया आपको यहां इस angle पे कोई भी तरीके का moderation लेने की जरूद नहीं है 2 ampere, 3 ampere को simple algebraic addition कर दें सिर्फ numbers जोड दें you'll get the total current in the third branch that is of 5 ampere you need not to worry about this angle as we require the same thing for the vector additions that's why हम ये कह सकते है कि current जो है वो vector addition को follow नहीं करता है वो सिर्फ simple algebraic scalar addition पे ही believe करता है तो इस तरीके से हम current को add कर सकते है that's why current is a scalar quantity उसका unit ampere है अच्छा एक और बात समझ लें एकदम basic हम लोग जब units and measurement या fundamental physical quantity की बात करते है तो ये जो ampere है ये one of the fundamentals seven fundamentals के बारे में आपने सुना होगा seven fundamental quantities जो थी इन seven fundamental quantities में से एक जो है ampere है यानि जब हम किसी का भी dimension लिखते है तो mass length time लिखते है तो वहाँ ampere भी लिखा जाता है ये ampere भी अपने आप में एक fundamental है इस chapter से आगे आपको सारे के सारे जितने भी chapters मिलेंगे उसमें current की term आएगी और वहाँ current की term के अंदर आपको ampere ये fundamental यूज़ करना होगा ठीक है ना so this is again one more fundamental जितनी भी चीज़े charge या electromagnetism या current electricity में आप पढ़ेंगे उसमें ये ampere याने current का एक fundamental term आपको add करना होगा जैसे अब तक आप मैं mass length और time करते थे अब आपको ampere भी यहाँ पर add करना होगा ठीक है तो ये कुछ basic बाते हो गई ठीक है ना अब यहाँ से अगर हम आगे बढ़ें यहाँ से अगर हम आगे बढ़ें तो मैं इसको सबने शायद note कर लिया होगा note कर लें इसको ठीक है जितना जादा से जादा हो सके board work को note करने की कोशिश करें definitions पूरी लिखने की कोशिश करें ठीक है ना और अब जो है हम main मुद्दे पे आते हैं तो सिर्फ कुछ नहीं था यह एक base था current का की current क्या चीज़ होती है ठीक है ना अब हम इस current को थोड़ा depth में समझने की कोशिश करेंगे इस current को हम बहुत अच्छे से थोड़ा सा समझने की बात को समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे जो current है जैसे हमने कहा is defined as rate of flow of charge rate of flow of charge अब अगर हम देखें so i is equal to charge flown upon time so basically यह हो गया current ठीक है और current can be of two types two types first instantaneous current instantaneous current that is I simple I so I instantaneous current is nothing but dq by dt when charge flown for very small interval of time dt when charge flown for very small interval of time dt बहुत छोटे समय के लिए जब चार्ज को आपने फ्लो कराया तो that current is nothing but instantaneous current इसके बारे में instantaneous quantities के बारे में पहले भी जान चुके instantaneous quantities यहने क्या होता था हम लोग पहले भी देख चुके देखो rectilinear motion या फिर आपने straight line motion जब आप वन डाइमेंशनल motion पढ़ रहे थे हैं उस chapter के अंदर आपने बहुत आसानी से समझा था instantaneous speed instantaneous velocity इनके बारे में लोग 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 औरेडी चर्चा कर चुके है instantaneous quantities जो होती है ना they are defined for very short time they are defined for very very small interval of time that's why they are called instantaneous so this is instantaneous current हाँ आपके दिमाग में यह नहीं होना चाहिए sir instantaneous है एक दूसरा जैसे हमने वहाँ पर पढ़ा था average speed average velocity तो यह पर भी आजाएगा average current तो आपके दिमाग में यह नहीं होना चाहिए average current instantaneous current यह दो अलग values है पर physical quantity तो एक ही है वो तो current ही है physical quantity थोड़ी change हो रही है physical quantity is current हाँ आपको किसी time interval के लिए instantaneous current की value अलग मिल सकती है और average current की value अलग मिल सकती है but at the end they are currents same physical quantity so this is instantaneous current and the second one is average current the second one is average current इसको represent करने का जो तरीका है वो यह इसका symbol है खीकि average का sign ऐसे दो आप ऐसे लगा दो less than greater than बादे sign उसके बीच में लिख दो i को तो that is average current and this average current i average is equals to total charge flow that is delta q upon total time that is delta t and आप इसको लिख सकते है q final minus q initial upon t final minus t initial आप इसको इसा इसके लिख सकते हैं this is the average current this is the average current basically you can say instantaneous current is defined for very small interval of time and average current is defined for large interval of time delta d delta आपको पता है d अने very short thing very small thing delta is large thing d represent very small change delta represent very large change very large change into time that is delta T, so this is average current, this is instantaneous current, ठीक है, अब इसमें हम कुछ important बाते कर लेते हैं, if, यह बड़ी important बाते हैं, इसको याद रखेंगे, if q is f of t q, q is given, if q, if q is given as function of time, then, अगर दिया हुआ है कोई दिन, we can find instantaneous and average current, then we can find instantaneous and average current, क्यों दिया है, आपको instantaneous current निकालना है, तो for instantaneous current, क्या करोगे, दिमाग में आ गई होगी बात, अगर मुझे charge दिया है, और instantaneous current निकालना है, तो हम क्या करेंगे, simple, it is, you can say, it is derivative of, derivative of q with respect to time, this is nothing but derivative of q with respect to time, तो यह क्या कै सकते हम लोग, अगर हमें instantaneous, अगर हमें for instantaneous current, for instantaneous current, just differentiate q with respect to time, that is d dt of q, that is i instantaneous, यहां अगर आपको simple charge दिया है, function of time दिया है charge, current निकालना है, instantaneous current निकालना है, differentiate करो with respect to time, you'll get the instantaneous current, इसके बाद, यहां पर, ठीक है, for average current, over the interval, delta t, that is t2 minus t1, तो यहां simple क्या करना है, find q at t1 and, that is q1 बोल देते, and q2 at t2, q1 निकालो t1 पे, q2 निकालो t2 पे, दर्वाजान, और फिर यहां पर क्या कर दो, delta q लिख दो, that is q2 minus q1, ठीक है, और delta t लिख दो, that is t2 minus t1, तो इन सब को मिला किया, आपको मिलेगा, i average, that is delta q by delta t, very simple thing, average current निकालना है, तो यह process यूज़ कर लो, instantaneous current निकालना है, तो उपर वाली process यूज़ कर लो, अब इसके बाद, कभी-कभी current दिया रहे सकता है, if current i equals to f of t, function of time is given, current दिया है, and we have to find charge flown, अब मुझे charge जो flow हुए वो निकालना है, so you know that relation, i is equals to dq by dt, और i अगर function of time दिया है, वो निकालना है, कोई भी i अगर function of time दिया है, यहनि वो instantaneous दिया है, तो i equals to dq by dt, therefore i equals to dq by dt, यहनि देखो, charge दिया है, तो differentiate करके current मिलेगा, तो current मिलेगा, अगर current क्या है, तो क्या करने से charge मिलेगा, भाई, differentiate charge को किया, तो current मिला, तो current को integrate कर दो, तो क्या मिल जाएगा, charge, therefore, dq equals to i dt, तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, therefore integrating both side, मेरे साथ साथ लिखते चलो, integrating both side, you'll get integral dq equals to integral i dt, so integral dq will become total charge q equals to integral i dt, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा charge, अब एक और मुद्दा है यहाँ आगे, इसके आगे एक और मुद्दा है, यहाँ थोड़ा था, और मैं यहीं पर define करता हूँ, if i is constant, और यहाँ दूसरे केस में, if i is variable, देखो भाई, i constant भी हो सकता है, i जो है variable भी हो सकता है, definitely i को मैंने function of time लिया तो variable ही होगा, but in some case i can be constant, if i is constant, just take it outside the integration sign, therefore integral i बाहर निकाल दो, q, i को integration के बाहर निकाल दो, q equal to i integral dt, integral dt is nothing but delta t, directly you can put that q equals to i into delta t, यानि अगर current constant है, तो सीधे current को multiply कर दो, तो स्थाइम इंटर्वल से आपको total charge मिल जाएगा, current constant है, तो क्या करो, time interval से multiply करो, time interval से multiply करते ही, आपको total charge मिल जाएगा, और if i is variable, then you have to integrate integral i dt, now you have to integrate it, और i जो था, वो function of t था, तो function of t था, तो उधर रख दोगे, तो i equals to integral f of t dt, now you have to integrate it, you have to integrate this, then you'll get that, तो जैसे हम लोगों ने देखा भी, कि अगर current दिया हो, और charge अगर आपको total charge flow निकालना है, तो अगर current constant है, तो आप सीधे charge, sorry, current into time को कर दें, multiply, तो आपको total charge flow मिल जाएगा, पर अगर current अगर variable हो गया, तो आपको उसे integrate करना पड़ेगा, और integral idt लिखेंगे, जैसे कि पिछली frame में था already, integral idt लिखेंगे, तो total charge flow मिल जाएगा, अब मैं कुछ एक बातें आपको बताना चाहूँगा, जैसे कुछ graph से related बात कर लेते हैं, हम अगर कुछ graphs given है, तो graph for Q versus T and I versus T, ऐसे दो graph के बारे में हमें बात करनी है, और इन graphs के अंदर हमें क्या-क्या मिलेगा थोड़ा इसको देख लेते हैं, यहन्ने देखो मैं कुलमिला के एक बात बता दूँ कि, मैं सारी ही possibilities को cover कर ले रहा हूँ, जैसे कि आपको बता दिया था, charge दिया है, तो current कैसे निकालना है, current में भी दो तरह की current है, instantaneous है, average current है, फिर उसके अगर current दिया है, तो current से आपको charge कैसे निकालना है, current constant है, तो आपको direct time से multiply करके charge मिल जाएगा, और अगर current variable है, तो integrate करके आपको charge मिल जाएगा, तो हम सारे ही cases को cover कर ले रहे हैं, और जादा से जादा क्या हो सकता है, तो आपको कोई graph दिया रहे सकता है, graph किसका देंगे, तो यहाँ पर main तो तीनी physical quantities है, charge है, time है, और current है, charge है, time है, current है, बस इसके उपर ही काम करना है, तो दो तरह से आपको graph मिल सकता है, या तो charge versus time का मिल सकता है, या तो current versus time का मिल सकता है, आपको यह बात बहुत अच्छे से पता है, कि किसी भी graph में, दुनिया में, कोई भी graph में, दो ही चीज़ों observe करने वाली होती है, एक तो उसका slope और दूसरा उसका area, एक तो उसका slope और दूसरा उसका area, यहाँ पर दो graph हैं, और दोनों ही graph में से हम उसके slope और area को देख लेंगे, कि हमें क्या मिलता है, उससे कौन से physical quantity मिलती है, जैसे ही हमें physical quantity का अंदेशा हो जाएगा, फिर हम समझ लेंगे कि इस graph से हमें क्या मिलने बाला है, तो let's see, first is charge q versus time graph, हम पहले charge versus time का graph को देख लेते हैं, अब जो charge versus time का graph है, यह अपने पास एक axis है, यह time की axis है, यहाँ पर charge की axis है, यहाँ पर हमने कोई एक ऐसендम शेप का graph बना दिया, अब यह जो हमने graph बनाया है, मैंने कोई random shape का इसले बनाया है, कि किसी भी nature का graph हो सकता है, पेराबॉलिक हो सकता है, straight line हो सकता है, तो अब इस तरह का हमने graph बना दिया, अब हम पहले तो इसके slope की बारे में बात कर लेते हैं तो इसका जो slope है वो क्या मिलेगा हमें हम तोड़ा देखते हैं इसको तो यहां से हम इसको बना देते हैं एक line और यहां से हम इसको slope ले देते हैं सकते हैं कि भाई जब भी कोई चार्च वर्सिस टाइम का ग्राफ होगा अगर आप उसका स्लोप उठाओगे स्लोप उठाने से आपको डिक्यू बाइड टी मिलेगा वो होगा instantaneous current कोई पूछ सकते हैं सर इसके प्राद में यहां से average current नहीं निकाल सकता किया अरे बिल्कुल निकाल सकते हो क्या करना है आपको जब आप यहां पे instantaneous निकाल रहे थे तो आपने छोटा time interval लिया था आपको अगर average value निकालनी है तो आप बड़ा time interval ले लो यहां से मैं draw करता हूं इसको इस तरीके से draw कर देता हूं तो यहां से आप देखोगे तो this is a large interval of time that is delta t and this is a large charge delta q so you can say that this is average current that is delta q by delta t so यहां से आप average current भी निकाल सकते हो so at the end हमें एक बात यहां से समझनी है कि अगर charge versus time का graph अगर दिया हुआ है तो इसका slope हम लेंगे तो हमें current मैं लेगा और अगर हम बहुत चोटेicon interval of time कै लिए किसी point पे लेते हैं अगर तो हमें instantaneous current मिलेगा और अगर हम एक large interval of time के लिए लेते हैं तो हम एक average current मिलेगा और फिर अगर हम इसके अंडर area area under area under qt graph को देखें तो area जो होता है न वो हम लोग बहुत basic mathematics में पढ़े थे कि area किसी भी graph के अंडल जो होता है y integral y dx यह तो general है y x y axis के अगर graph है x और y general physical quantity से तो उसके लिए integral y dx हम लिखते हैं पर यहाँ y की जगा है q और dx की जगा है dt तो आप लिख लेंगे integral q dt अगर आप इसको लिखते हैं तो integral q dt यह आपको मिलता है column second और इस तरीके से हमने किसी भी चीज़ को define नहीं किया है तो जो area है q versus t graph का यह not defined है और यह हमारे लिए काम का फिलहाल नहीं है यह हमारे लिए काम का नहीं है यह चार्ज versus time का आप graph लेते हो तो आपके लिए सिर्फ slope काम का है और अगर आप उसका area देखते हो तो that is of no use for you अब दो ही चीज़े होती है किसी graph की slope और area slope आपका काम में आ रहा है current निकल रहा है area निकाल रहा है तो वहां से आपको charge into time एक physical quantity मिल रही जो कि कोई भी defined physical quantity नहीं है तो हम उसको छोड़ देंगे अब जो दूसरी तरीके का मेरे पास graph आ जाएगा वो आ जाएगा current I versus T का graph हम अब current versus time के graph को observe कर लेते हैं ऐसे हमें कोई random shape का ये time हो गया this is current है ना यहां से कोई इस तरीके का graph बना लो कोई दिकती नहीं है अब जब यह graph बना लिया आपने तो आपको simple चीज़ करनी है यहां से इसका slope देख लेना है ठीक है ना slope देख लेते हैं एक अच्छे से line draw करते हैं सुन्दर सी line draw करते हैं यह एक point आ गया फिर यहां से अगर आप देखोगे so यहां पे current आ गया di यहां पे current आ गया dT तो आप यहां लिख सकते हो बड़े अच्छे से कि वह जो slope है वह है di by dt that is rate of change of current with respect to time तो अगीन यहां जो slope है यह not defined physical quantity है इसका हमें कोई काम नहीं है ठीक है अब बात आती है area की तो अगर मैं area ले लो so this is the area under this curve this is the area under this curve मेरे यहां तक का area ले लिया so जो area आएगा फिर से integral y, y and a की i, i and d x and d t integral i, d t अभी जस्ट पिछले वाले फ्रेम में आपने देखा था integral i, d t क्या होता है integral i, d t क्या होता it is nothing but total charge flown this is the total charge flown so that you can say delta q equals to integral i, d t equals to area under area under current versus time graph खतम होगी कहानी graph की कहानी भी खतम होगी simple है दो तरह के graph charge versus time का graph current versus time का graph charge versus time के graph की दो चीजें उसका slope, उसका area charge versus time के graph का slope d q by d t instantaneous current delta q by delta t average current charge versus time के graph का area integral q d t that is not defined charge versus time का area that is not defined integral d q by integral q d t अब वहीं पे आते हैं current versus time का graph उसके भी दो चीजें एक तो slope और उसका area slope पे जाओगे तो di by dt मिलेगा that is rate of change of current with respect to time it is again a not defined physical quantity उसके बाद जो दूसरी चीज आती है वो इसका area integral i d t और area under i t graph is nothing but the total charge flow यहां जाके बात बड़ी simple है बहुत आसान यहां तक एक basic concept हमने समझ लिया है हमने instantaneous current को समझ लिया है basically यह बात समझ लो कि जो instantaneous current होता है it is nothing but d q by dt यह आप बहुत simple language में कह सकते हो differentiation of charge with respect to time with respect to time is i instantaneous ठीक है बस आपको differentiate करना है और आपको मिल जाएगा current instantaneous value अब हम क्या करते है यह जो concept हमने पूरे पढ़ ली है इन concepts को लगाते है questions करने के लिए और questions करते है जैसे कि हमें कभी charge दिया रहेगा current दिया रहेगा current से charge निकालने बोलेंगे इस तरीके से हम क्या करते है अलग-अलग concepts को use करके अब हम questions को solve करने की कोशिश करते है तो let's see अब यह किस तरह से होता है ठीक है ना तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ example number one लिख देता हूँ मेरे ख्याल से यह तो नीचे वाला visible रहेगा ठीक है ना तो यह नीचे वाला visible है cameraman कहता है नीचे वाला visible है तो हम क्या अगरते है question लिख लेते है ठीक है तो if charge q is equal to 3t minus 4 3t minus 4 then find i instantaneous for t equal to 4 second and i average for interval t equal to 0 to t equal to 4 second यहाँ तक आप देख सकते हैं शायद तो मैं फटाफट से लिख देता हूँ इसको charge दिया हुआ है आपको then find instantaneous current for t equal to 4 second average current for the interval 0 to 4 second है ना दिमाग में बहुत simple चीज आगई होगी भी charge दिया current निकालना charge दिया current निकालना charge दिया है current निकालना है charge को क्या करोगे differentiate कर दो differentiate कर दिया आपने differentiate q with respect to t तो अप्र आपको क्या मिलेगा तो i instantaneous मिलेगा it is equal to d dt of q q की equation क्या दी हुई है that is 3t minus 4 दी हुई है 3t minus 4 का derivative अगर आप करते हो तो 4 का derivative तो 0 हो जाता है 3t का derivative 3 हो जाता है इसका मतलब i instantaneous जो है that is 3 ampere you have got the answer 3 ampere एक बात सोचो यहां जो charge दिया था वो 3t minus 4 था यहां टाइम डिपेंडेंट वैल्यू था यहां जो current आ रहाए that is 3 ampere only that is constant value यहां पे current तो constant होगे भई यहां पे current तो time का function है ही नहीं अलग-अलग time पे क्या current चेंज होगा यहां बोले कि चार सेकेंड में current निकाल के बताओ भई तो क्या बोलोगे चार सेकेंड के बद current है कितना 3 ampere हो तो जब भी लोगे आप आपको वो 3 ampere ही मिलेगा तो i जो है वो constant है instantaneous value 3 ampere आगे इसका मतलब i is constant अब आप से पूछा गया देखो simple चीज बताता हूं अगर आप घर से निकले और एक गाड़ी चला रहे हो आप 5 km per hour की speed से आप गाड़ी चला रहे हो आप हमेशा देखते हो तो 5 km per hour ही आपको सामने मीटर पर दिखता है आप चलते जा रहे हो चलते जा रहे हो चलते जा रहे हो किसी भी instant पर आपसे पूछा जाए बताओ भही कितनी है speed आप बलोगे 5 km आप 5 km per hour ठीक है फिर आप जहां से निकले और जहां दूसरी जगा पहुंचे वहां का अगर total distance upon total time किया जाएगा यहने average value निकाली जाएगी तो भी कितनी आनी चाहिए obvious सी बात है वो भी 5 ही आनी चाहिए क्योंकि आपने कभी speed को change किया ही नहीं है तो जो constant value आपने हमेशा use की है वही average value भी बनेगी यहां पे जो है value यह constant है तो आप जब इसका average लोगे तो भी 3 amp यह आएगा तो मैं एक काम करता हूँ आपको i average निकाल के बता देता हूँ जो होता है delta q by delta t, delta q यहने क्या होता है q final minus q initial by delta t, delta t जो भी time interval है तो यहां देखो जड़ा t equal to 0 से लेके t equal to 4 second तक हमें यह चीज निकालनी है तो अब हम क्या करते है q final निकालते हैं पहले, final यहने चार सेकंड के बाद तो यहां जो charge की अपने पास equation है इसमें 4 सेकंड डाल दें तो 3 into 4 आजएगा minus 4 आजएगा 3 into 4, 3, 4 जा 12 minus 4 यहने कितना आजएगा 8 ठीक है और इसके बाद q initial जो है वो कितना होगा q initial जो है वो कितना होगा, वो कितना होगा भाई देखो ज़रा, देख लो यहां से q initial जो है वो कितना हो जाएगा आपके पास में वो आजएगा 0 minus 4, यहने q initial actually आपके पास आगए minus 4, ठीक है अब यहां से अगर आप देखेंगे तो delta q कितना आ जाए तो q final minus q initial कर दो q final याने कितना हो गया 8 minus minus 4 n plus याने कितना हो गया 12 coulomb अब आप i average निकाल लो भाई i average आगया 12 coulomb by delta t delta t 0 से 4 के बीच का delta t 4 होगा 4 से काट दोगे तो 3 ampere बचेगा देख लो average current की value भी 3 ampere ही आ रही है जैसे की instantaneous की आई थी obvious है यह तो बड़ी छोटी बात है यह तो discuss करने लाए की बात नहीं है फिर भी बता रहा हूं ठीक है अब example number 2 लेते हैं ठीक है ना कुछ नया लेते हैं थोड़ा था अच्छा लेते हैं if q is equal to 3t square minus 4t find i instantaneous at t equal to 3 second and i average for interval for interval t equal to 0 to t equal to 4 second 4 second के लिए निकाला है again it is very simple again it is very simple same यहां सिर्फ एक linear equation थी यहां पर एक quadratic type की equation है यहां पर t का power 2 है ठीक है ना तो बस बड़ी simple सी चीज है यहां एक और चीज कर सकते हैं कुछ भी आप चाहें तो और भी वैसे कर सकते हैं थोड़ा था manipulate कर सकते हैं ऐसा बोला जा सकता है current निकालो जब charge 0 है एक और पार्ट इसमें add किया जा सकता है charge 0 का मतलब q 0 रख दिना t निकालना वो t दिक है current की equation में रख देना वैसा भी कर सकते हो फिलाल तो अभी अपन इसी को continue करें तो i instantaneous मुझे निकालना है so i instantaneous is nothing but dq by dt that is derivative of this equation 3t square minus 4t इसको differentiate करेंगे तो मैं आप differentiation के detail में नहीं जाओंगा यह आपको आता है इसको यहां लाओ तो यह आजाएगा 60 minus 4 यह आपके पास आगया current का instantaneous value पहले example में और इसमें एक अंतर है यहां आपको दिख रहा है कि current का instantaneous value now it is function of t अगर पहले वाले example में लेखोगे तो current का instantaneous value was 3 ampere यहां का दिखता नहीं है शायद दिखता है क्या इसको अपन यहां का में डालेते ना मेरे क्याल से यह सबने अभी कर लिया होगा सबने आपने इसको तो लिख लिया होगा सबसा रहा है ना तो अपन आगे बढ़ते हैं अभी तो मैंने एक instantaneous value of current निकाल दिया है कि instantaneous value of current निकाला है वहां आपको दिख रहा है कि वह function of time है अगर वह function of time है इसका मतलब अलग-अलग time उसके अलग-अलग values है तो आप बहुत आसानी से मेरे साथ-साथ मैं इतना बोल रहा हूं पता है बीच में इसलिए ताकि मैं सोचता हूं कि तुम इसको solve कर लो कि अगर कोई genuine student होगा तो मेरे time pass करते समय पर कर चुका होगा अब आपको पोला गया है instantaneous current निकालो 3 second पे तो बस of instantaneous current at t equal to 3 second now the second thing is you need to find the average current अब जब मुझे average current निकालना है average current निकालना है तो मुझे फिर से क्या चाहिए मुझे चाहिए delta q by delta t और मुझे चाहिए अगर delta q तो delta q का मतलब है q final minus q initial अब q final का मतलब t equal to कौन सा second है वाई किते second किते second किते second 4 second तो q final याने t equal to 4 second पे आपको निकालना होगा और वो कितना आजाएगा तो वो आजाएगा 3 into 4 का square minus आजाएगा 4 into 4 तो यह कितना आजाएगा 16 16 into 3 याने 48 48 minus 16 याने कि आजाएगा 32 कुलंग q initial याने कि आपके पास आगया t equal to 0 पे t equal to 0 कि हाँ t equal to 0 है t equal to 0 का मतलब कितना आजाएगा q initial तो 0 ही आजाएगा इसका मतलब आप कह सकते हैं कि जो delta q है that is 32 minus 0 that is delta q is equal to 32 कुलंग देल्टा क्यों आगया average current की value आगयी 32 by time interval is 0 to 4 that is 4 4th hikato 8 ampere this is the average current so देखो कि अगर तो बड़े simple question है कोई बहुत बड़ी mathematics नहीं है बहुत बड़ी चीज नहीं है बहुत भारी कुछ हम नहीं पढ़ रहे बड़े simple से question कर रहे है बहुत आसानी से आपके ये बात समझ में आ सकती है इसको मिटा देता हूं ताकि next question पर बड़ सको मैं फटाफट से तो बहुत भारी नहीं है बस कुछ basic चीज़े हैं उसको follow करोगे तो फटाफट फटाफट सारे question आ जाएंगे it is very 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 simple है ना अब इनके बाद कुछ ऐसे question करते हैं अब तक charge दिया था, charge से current निकालना था अब कुछ ऐसे question करते हैं जिसमें आपको क्या कर देंगे हम लोग charge दिया था, charge से current निकालना था अब कुछ ऐसे question देते हैं जिसमें आपके पास current दिया होगा और charge निकालना होगा current di charge निकालना है current di charge निकालना है तो आपको simple integrate करना है if i is equal to 3t minus 4 find the total charge flown in t equal to 0 to t equal to 4 second 4 second i equal to 3t minus 4 अब यहाँ पर सबसे पहली बात सोचो यह current variable है या constant आपको दिखता है time का function है इसलिए variable है therefore to find charge we have to integrate integral i dt you have to integrate it अब बस integration करना है charge आपको current को यहाँ रख देना है value को यहने कितना हो जाएगा 3t minus 4 और यहाँ dt लग जाएगा और यहाँ limit रख दो आप 12th standard में आचुके हैं अब आपको यह इतना तो आना ही चाहिए आपको definite integration इतना आना ही चाहिए 3t यानि आप इसको क्या लिख सकते 3 by 2 t square मैं थोड़ा direct करूंगा और यहाँ जाएगा 0 से 4 minus 4 और dt का जाएगा t यहाँ जाएगा 0 से 4 यहाँ इसका मतलब हो जाएगा यहाँ से 3 by 2 यहाँ पे आजएगा 3 by 2 और t square यहाँ आजएगा 16 minus 0 minus 4 और 4 minus 0 यहाँ जाएगा यहाँ पे आप जो Q निकालेंगे वो आजएगा 3 by 2 16 से multiply होगा minus 4 into 4 यह यह भी 16 हो जाएगा यह कटेगा 8 Q 8 3s are 24 minus 16 in 0 to 4 second मेरे करते समय देखो जैसी मैं question लिखता हूना मैं question लिखता हूना जैसे ही तुरंत ही आप क्या किया करें तुरंत ही उसको pause कर दें तुरंत ही आप उसको pause कर दें जैसे ही question लिखा तुरंत pause कर दो पॉस कर देने से क्या होगा कि मैं आगे बोलना बंद हो जाएगा मेरा तो आप क्या करो पॉस करके तुरंत ही अपना अपना question पड़ापट solve कर लो जैसे ही पॉस करो आप अपना question solve कर लो आप जब question को solve कर लोगे न तो फिर उसके बाद वापस से चालू करो और देखो मैं क्या कर रहा हूं और फिर चाहो तो थोड़ा आगे बढ़ा दो और आगे बढ़ा के सीधे answers चेक करो तो उससे क्या होगा तुम्हारा confidence बढ़ेगा जितने question तुम खुद solve करोगे उससे तुम एरिया तो चार्ज था आप current time graph के एरिया को देखोगे तो वही तो चार्ज था तो आपका मतलब यह है भई हां मैं यह कहना चाहता हूं कि आप क्या करो एक current versus time का graph बना लो आपको दिख रहा है यह graph बनाना आसान है यह अगर आप देखोगे तो यह आपको बड़े आसानी स y equal to mx minus c का form दिखेगा भई straight line graph बन जाएगा तो अब क्या कर सकते है बहुत आसानी से यहां पे current versus time का graph बना लो current versus time का graph बना दो mx m is slope is positive intercept is negative इसका मतलब intercept is negative slope is positive it will be something like this and this will be minus 4 this slope will be 3 so इस तरीके से हमें एक graph मिल जाएगा अब मुद्दा यह है कि हमें 0 से लेके 4 second के बीच में हमें देखना है कि भई कितना जो charge है वो flow हुआ है ठीक है जी कितना charge है वो flow हुआ है अब बस यह बात समझ लें 0 तो यह वाला हो गया और 4 second तो हम current की value निकाल दें तो at t equal to हमें काम करते हैं यहां पर at t equal to 0 t equal to 0 i equal to minus 4 जो कि हमें दिख रहा है यह वाला और at हम यहां लिख लेंगे t equal to 4 i equal to 12 minus 4 that is 8 ampere so 8 ampere का मतलब यहां पर कहीं आ जाएगा और इसको हम यहां से जोड़ देते हैं this is 8 ampere this is at t equal to 4 अब आप एक बात सोचें यह एक point है जहां पर current 0 हो रहा है तो current 0 कहा हो रहा है तो i equal to 0 i equal to 0 के लिए अब क्या करना पड़ेगा 0 equal to current की equation लिख दो वो क्या आएगा 3t minus 4 तो यहां से क्या आजएगा t equal to 4 by 3 शायद यह दिख रहा होगा इतना तो नीचे का दिख रहा होगा यह दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है तो यह time है यह time वह यह नहीं है 4 by 3 second अब आप देखो जरा इसका area और इसका area आपके पास charge आया 8 column अब आप देखो जरा इसका area इसका area इसका area देखोगे अगर तो इसका area कितना आ जाएगा तो आजाएगा half into base, base is what 4 by 3 into height is minus 4 so it will be 1s are 2s are 2s are 2 से काट लो तो it will be minus of 8 by 3 यह आ गया आपके पस और यह जो positive वाला idea है that will be half into base this base भाई यह base कैसे निकालोगे यहां तो पस गया इंसान तो यह base याने कैसा होगा यह होगा total 4 और यह वाला होगा 4 by 3 तो आपको क्या करना पड़ेगा 4 minus 4 by 3 3 for the 12, 12 minus 4 is 8 by 3 so again half into base is that 8 by 3 into height, height is nothing but 8 so यह काट दो 4 से काट लो 48 by 3 48 by 3 तो जो net charge flown है, q net is in दोनों area को sign के साथ जोड़ लो इनके याने क्या हो जाएगा 48 by 3 minus 8 by 3 48 by 3 minus 8 by 3 तो यह कितना बन जाएगा देखो जरा 48 by 3 this or 8 by 3 इसको क्या कर सकते हम लोग क्या कर सकते हम लोग इसको देखो कि तो यहाँ पर देखो यह जो हम लोग देख रहे थे जस तरीके से तो यहाँ पर कैसा हो रहा है कि हम लोग जब इसको add कर रहे थे, यहाँ पर हमें जो मिल रहा है देखो यह थोड़ा था गड़बर मिल रहा है यह गड़बर क्यों हो गई, क्योंकि यहाँ थोड़ा calculation mistake हो गया, यह 8 into 4, 8 into 4 करोगे, तो यह कित्ता हो जाएगा 32, 32 by 3 हो जाएगा, अब 32 by 3 यहाँ पर आप रख दोगे, तो यह कित्ता बन जाएगा आपके पास 32 by 3 minus 8 by 3 याने आपको मिल जाएगा यहाँ से 24 by 3 और अगर इसको आप काटते हैं 3 से तो 8 जा, तो 8 कुलम याने यही वाला answer मिल जाएगा याने यह जो दोनों process है ना मैंने क्यों बताया है, देखो थोड़ा ध्यान दो यहाँ पे भी आपने देखो, इनको sign के साथ जुड़ा, याने आपको जो मिल रहा है वो net charge मिल रहा है, यहाँ पे भी आपको जो मिल रहा है, वो net charge मिल रहा है तो इससे हमें यह समझना है, कि हम इसको graphically भी कर सकते हैं, और चाहें तो हम इसको अपना equation को integrate करके भी कर सकते हैं, बट एक बात पर ध्यान रखेंगे, कि यह जो linear equation थी ना तब तो आप graphically कर पा रहे थे, पर अगर आपको कोई ऐसी equation मिलेगी, जिसमें t square या t cube होगा, या इस तरह का कोई बड़ा power होगा, तब आपके लिए वो थोड़ी मुश्किल बाली चीज़ होगी, इसी लिए वहाँ पर graph नहीं बन पाएगा, यहाँ पर linear equation था, तो मैंने graph बना दिया, बट square की terms आएगी, तो parabolic graph हो जाएगा, और फिर अलग और कोई time अगर हम लेंगे, तो graph और change हो जाएगा, इसी लिए graphical method से किसी equation को solve करने की कोशिश ना करें, मैंने क्यों बताया है graph से, कि अगर कभी कोई graph ही दिया हो directly, कभी कोई directly graph ही दिया हो, तो आप उस graph को directly solve कर सकते हैं, जैसे मैं एक example ले लेता हो, ठीक है ना, जैसे हम लोग एक example ले ले लेते हैं, जैसे यहाँ पर एक current वर्स आपको एक time का graph दिया हुआ है इस तरीके से, this is time, this is current, this is I0 and this is T0, ठीक है, simple, इसमें पूछा जा रहा है, for the given graph, for the given graph, find the total charge flown, find the total charge flown and also find the equation for I current, that is function of time and also find the average current for T equal to 0 to T equal to T0, यह आपको दे दिया question, ठीक है, तो आप क्या करें, अब यहाँ पर देखो बड़ा असान है, यहाँ graph दिया है, graph बुला है और फिर बुलता है, total charge flown निकालो, भी, charge यहने क्या होता है, current versus time graph का area, बहुत simple दिखरा है, straight line graph है, और वहाँ पर आपको area यहने क्या दिखरा है, तो area आपको इतना दिखरा है, आपको अगर समझ में आता होगा, तो this is nothing but the area, you can easily calculate the area of triangle, that shape is triangle, half into base into height, half into T0 into I0, बहुत आसानी से निकल जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात तो है यह नहीं, यह आपके लिए question homework है, यह आपके लिए question homework है, और बहुत आसानी से निकल जाएगा का कहने का मतलब यह है, कि आप चाहो, तो पटा-पट से half base hide कर लो, half into T0 into I0 will be the charge flown, आपको बोला गया current as function of time, तो इस straight line का आपको बस क्या लिखना है, equation लिखना है, straight line की equation लिखनी तो आती होगी, और average current निकालना है, तो total charge आपको पता है, और total time भी पता है, उसके हिसाब से, आप average current निकाल सकते हैं, very simple thing, है ना, so this is all about, this is all about instantaneous current, average current, charge, है ना, charge दिया है, तो current निकालो, current दिया है, charge flown, find the charge flown, for equal to 5 seconds, 5 seconds के लिए कितना charge flow है, बहुत आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है ना, बहुत simple सी चीज है, यह एक instantaneous current, यहने constant current ही दिया हुआ है, आपको, constant current दिया है, तो सीधे time से multiply करो, you'll get the charge, है ना, तो बड़ी simple सी चीज है, सारी बात है यहाँ आगे, अब, यहाँ से आगे अगर बढ़े हम, तो मुझे एक physical quantity और define करनी है, यहाँ, I hope यह सबने लिख लिया होगा, यह बीच में थोड़ा था correction था, वो हमने correction कर लिया है, उसके बाद आपने यह सब चीज हैं लिख ली होगी, तो हम आगे बढ़ेंगे, अब, आगे बढ़ेंगे, तो क्या होगा, देखते हैं, एक और physical quantity जो मुझे define करनी है, that is current density, ठीक है न, that is current density, तो अब हम उसको देख लेते हैं, current density, that is current crossing any cross-sectional area, current per unit area is nothing but current density, and that is defined by, that is actually defined, or represented by capital J, है न, तो एक current density के बारे में हम लोग काम करेंगे, अब current density को समझने की कोशिश करेंगे, कि यह होती क्या है, ठीक है न, तो यह देखते हैं, सबसे पहले इसको define कर लेते हैं, current density, it is represented by J, किसी-किसी किताब में कुछ अलग भी हो सकता है, इसका notation, यहाँ थो हम J लेके चलेंगे, कि क्या है, तो current density के बारे में करेंगे अगर बात, तो सबसे पहली बात, अब जब current होगा न, तो current हमेशा किसी cross section area से जा रहा है, आप यह हमेशा मान के चलें, कि current जो है, वो किसी conductor में जब चलता है, तो हमेशा उसके चलने को हम किसी cross section के लिए define करते हैं, किसी cross section area के लिए define करते हैं, तो यह मान लेएं कि भई यह है, चोटा सा हमें पढ़ लिया, इसका differential element, यह इसका चोटा सा width है, ठीक है, और यह जो मैं तूसरे color से दिखा देता हूँ, इसको blue color से, यह वो cross section area है, जिसमें से यह current जा रहा है, तो हम यह कह सकते हैं, कि if this is the area, this is the area, A is the area of cross section, area of cross section, and let I be the current crossing the area, I be the current crossing the area, then, then, current density, then current density, J equals to I by A, J is I by A, एक और चीज, यहाँ पर समझ में आती है, कि unit के बारे में तुरंती बात कर लें है, ampere meter square, ampere per meter square, current density की unit जो हो जाएगी, वो ampere per meter square, आप ampere per meter square इसके बारे में बात करते हैं, तुरंती आप एक बात और कर लें, भाई dimension की भी आत कर लें, कोई दिक्कत ही नहीं है, dimension की भी बात कर लें, तो J का जो dimension है, वो क्या होगा, ampere याने A का power, 1 meter square याने L का power, minus 2 नीचे था, उपर आगे minus 2 हो जाएगा, बहुत आसानी से आप इसको define कर सकते हैं, ampere per meter square, उसका dimension बता दिया, आपने ये बता दिया, area जो होता है था, वो एक vector quantity होता है, area, area vector की बात करते हैं, अभी Gauss law पढ़ाता, fluxes पढ़ेते हैं, fluxes के अंदर area की बात की थी, area is a vector quantity, तो यहाँ पर जो current density है, current density, J is also a vector quantity, it is also a vector quantity, ठेक है, तो अब जैसे की, दो बाते हो सकते हैं, current density J जो है, J, can be constant, and J can be variable, J can be constant, J can be variable, so अगर हमें किसी cross section से, किसी cross section से current निकालना है, so I will be equals to, I will be equal to, यहाँ multiply हो जाएगा, और I a scalar quantity, current density vector है, area vector है, तो कौन सा product लागेगा बाई, दोनों का, दो vector के product से, scalar बनाना है, तो that should be a scalar product, तो I equals to, J into A, J dot A, this is nothing but the current, आपको सीरे सीदे क्या करना है, density को into area से, multiply कर देना है, तो आपको स्टोटल area से जाने वाला current मिल जाएगा, but if I is, sorry, J is variable, then current I will be again integration, J dot D, very simple, very simple, same thing, भाई अगर current density constant है, तो area से multiply कर दो, भाई, एक मिटर स्क्वाइर से, अगर, 10 ampere पर मिटर स्क्वाइर जा रहा है, तो 10 मिटर स्क्वाइर से कित्ता जाएगा, तो 10 into the 100 ampere का चला जाएगा, simple है, constant है, तो direct multiply कर दो, वेरियेबल है, तो integrate कर दो, बड़ा simple है, integration कब लगाना है, जब वेरियेबल कॉंटिटी से हमारा सामना हो, जब हमारा सामना वेरियेबल कॉंटिटी से हो, तब इंटीक्रेशन लगाना है, पर जब हमारा सामना constant कॉंटिटी से हो रहा है, तो आप integration से बद सकते हो, बड़े आसानी से वहाँ से निकल सकते हो, तो ये एक बड़ी simple सी चीज है, current is j into a for current density to be constant and it will be integral j dot a, j dot d a, sorry, for current density to be variable, okay? So this is one more thing, this is one more part, जो हम लोग यहाँ पर discuss कर सकते थे, अब एक छोटी सी चीज है, कितने मिनिट होगा है? हमें न थोड़ा सा ये वीडियो का length एक ही घंटे का रखना है, ठीक है, तो थोड़ा सा आज बीच बीच में कुछ disturbance होने के कारण, थोड़ा सा ये वीडियो की length जो है, वो थोड़ी inappropriate है, let's see कितने मिनिट का बना है, मुझे भी नहीं पता चल रहा, क्योंकि बार, अभी दो बार ये camera बंध हो गया, है ना, थोड़ी सी गढ़बढ हो गई उस चक्कर में, तो खेर, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग क्या करते हैं, इस से related कुछ एक दो question आपको देते हैं, इस से related कुछ एक दो question हम लोग कर लेते हैं, ठीक है ना, तो हम current density से related questions कर लेते हैं, या current density से related question को हम next class में करेंगे, क्योंकि question 3-4 कराने पढ़ेंगे, थोड़ा समय जादा लगेगा, पर ये concept आप अपने पास लिख के रख लो, मैं एक चीज और बता देता हूँ, एक छोटा था concept है, current in the conductor, ये थोड़ा था concept है, इसकी theory के बारे में हम लोग कुछ बाते कर लेते हैं, current in the conductor, basically ये किसी conductor में current क्या होता है, current की value क्या होती है, current कैसे चलता है भाई, बस हमें इस बारे में बात करनी है, ठीक है, तो एक बात समझ ले, मैंने शुरू में ही बताया था, कि जब भी कभी हम किसी conductor की बात करते हैं, कोई भी है कि आपने rod ले लिया, iron का ले लिया, copper का ले लिया, कोई भी ले लिया है ना, तो जब भी कभी किसी cross section में से, ये cross section बनाता हूँ मैं, जब भी किसी cross section से, ये cross section की थोड़ी width दिखा रहा हूँ मैं, जब भी इस cross section से कुछ charges ये जो electrons हैं ये जो charges हैं जब ये electrons इसको भाग के cross करेंगे तभी current contribute होगा तभी current जो है हम कह सकते कि इस conductor में कुछ current है पर अगर ये इसको cross ही नहीं करेंगे तो conductor में current नहीं होगा अभी छुडवात में ही मैंने एक बात बताई थी कि मैं कोई rod ले लूँ iron का उस iron के rod की अगर मैं बात करता हूं तो उस iron के rod में मैंने simple चीज़ की कि भई भई इसमें मैंने उठा लिया उस rod को हाथ में और मैं ये बोलने लगा कि अब ये जो iron का rod है मुझे current लगेगा इससे तो ऐसा तो हो नहीं रहा जबकि मैंने शुरूर में बताया था कि वो जो iron का rod है उसके अंदर उसके atoms है electrons है वो सब होने के कारण इस तो अपने randomness से दोड़ी रहे हैं सब कुछ है बट हमें ऐसे ही कोई rod उठा ले हाथ में तो हमें current नहीं लगता वो इसलिए नहीं लगता क्योंकि उसका net displacement 0 होता है तो actually क्या हो रहा है यहाँ पे भी है जो electrons है यह random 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 ऐसे भाग रहे हैं अब actually जब यह random ही भाग रहे हैं तो फिर यह कभी भी किसी particular area को सब किसम मिलके cross तो करेंगे नहीं जब cross करेंगे नहीं तो current होगा नहीं इसका मतलब एक important बात हमने बचपन से पढ़ रखी है कि किसी conductor में current चलाना है तो इसके आजू बाजू कुछ लगाना पढ़ेगा क्या लगाना पढ़ेगा भाई कुछ तो लगाना पढ़ता है कुछ बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं potential difference यानि आपको एक battery या कोई source जो की potential दे है potential difference create करें वैसा source लगाना पढ़ेगा जब आप ऐसा कोई source लगाएंगे क्या होगा मैं थोड़ा आज स्रिफ ना background समझा रहा हूं इसका next class में इसके concept को पूरा अच्छे से बताऊंगा आज स्रिफ background बता रहा हूं अभी थोड़े से कारण को displacement नहीं था जिसके कारण को करेंट नहीं था पर हुआ क्या जैसे ही आपने potential difference लाया यह electron बड़े बड़े खीचे गए भी positive charge positive वाला potential आए चलो भागो positive potential आए भागो भागो positive क्या तरब भागने लगए जैसे यह बागने लगे भागने लगे पहले यह randomness थी पहले यह randomness थी पहले ऐसे भागते थे नेट displacement zero कर लेते थे अपना बागते थे बागते थे net displacement zero कर लेते थे फिर इधर आया थे net displacement जैसे potential difference आया रेंडमनेस तो चलती रही रैंडमनेस खतम नहीं हुई randomness को ले के भागे randomness को ले के भागे सर क्या बोड़े है सर कुछ समझ में नहीं आए देखो ज़रा मेरे बनाए हुए dotted line को देखो ये shape वैसा ही है ये shape वैसा ही है थोड़ी drawing है उसको थोड़ा सा excuse करो ये shape देखोगे तो वैसा ही है यहां से यह आगे सरक गया पर वो जो randomness है पूरी की पूरी सरक गई यहां से यहां सरकने को कहते है drifting इसको कहते है drifting of electrons drifting of electrons पर ये कौन कर पाया ये पहले अपने आप rod में खुद बखुद हो रहा था गया अपने आप तो rod में नहीं हो रहा था ये ड्रिफ्टिंग अपने आप नहीं हो रही थी अपने आप तो सिर्फिक randomness थी अभी कोर बात बता दू तुम्हें ये randomness में net displacement equal to zero net velocity equal to zero or speed or distance travel can distance travel zero distance travel zero distance travel is not zero and speed equals to 10 10 का पावर 6 meter per second speed of order order the crowns if number name aggressive order legal 10 का पावर 6 meter per second so big so large it to new body speeds randomness करते electrons but net displacement maker party displacement कराने वाली है ये drift drifting तो ये drifting से due to drifting due to drifting of electrons they have a drift drift velocity एक नई टर्म को इंट्रीउस करा हूं drift velocity वी डी और ये approximately होती है 10 के पावर माइनस 4 meter per second order की order है ये सिर्फ नंबर से हमें कोई लें देन नहीं order असा दरा सोचो 10 का पावर 6 10 का पावर माइनस 4 huge difference again randomness की इत्ती बड़ी स्पीड है और ये वाली स्पीड जो है drifting की किती छोटी हां बिल्कुल छोटी वो पूरा ऐसा randomness लेके धीरे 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 पूरा सरकते रहता है इलेक्ट्रॉन ये randomness लेके सरकते जा रहा है यह अगर कोई बोड़ा positive polarity लगा हुआ है तो ये पूरा जो इलेक्ट्रॉन है अपनी randomness को लेके इस तरफ सरका है उस randomness को लेके सरकने वाली process को ही कहते है drifting और उस drifting के लिए जो हमें velocity मिलती है वो है drift velocity 10 का conductor रखा हुआ है तो उसमें current इसलिए नहीं चलता क्योंकि randomness है randomness के कारण net displacement 0 and net displacement 0 है तो वहाँ पे किसी पी तरह से rate of low charge नहीं है पर जैसे ही आप किसी conductor के across potential difference लगाते हो सारी electrons जो है वो positive potential की तरफ एक attraction महसूस करते हैं जिसके कारण वो अपना randomness लेके ही उसकी तरफ per second के order की होती है इतनी बातों को समझेंगे next time next class में हम क्या करेंगे कि actually current क्या होता है conductor के अंदर उसको निकालेंगे वैसे चाहें तो हम बहुत simple सी चीज है पर मुझे कुछ चीजें निकालने के लिए define करनी पड़ेगी मैं सोचता हूँ अगली class में बढ़े अच्छे से उसको define करूँगा तो बहुत आसानी से हम लोग निकाल सकेंगे current क्या होता है i equals to dq by dt की value क्या होती है dq by dt की value निकालने की कोशिश करेंगे और वहां से current क्या है वह हमें समझ में आईगी बातें तो stay tuned for the next lecture and now onwards you'll get regular lectures for one hour on the daily basis on YouTube so be in touch with us with this lecture कुछ बीच-बीच में थोड़ा आज के दिन pauses हो गए है क्योंकि बीच-बीच में दो बार mobile तीन बार बंद हो गया तो for that inconvenience हम शायद उसको थोड़ा editing में सुधार पाए शायद तो let's see है ना so for now we'll stop here ठीक है तो अभी हम यहाँ पर रुक जाएंगे good bye